Hello students, welcome to Navankur Digilations class, मैं सीमा साथ, Social Science का एक नया टॉपिक लेकर आपकी वीचु पस्तित हूँ, तो students, आज हम पढ़ेंगे जल मंडल के बारे में, तो आज का हमारा टॉपिक है जल मंडल, आपने सुना होगा, प्रत्वी पर जल की मात्रा जादा है, तो आज हम इसी जल मंडल के ब प्रत्वी के दरातल का लगभग तीन चौथाई भाग जल से घिरा हुआ है, तो students, आप सभी ने सुना होगा, कि प्रत्वी का लगभग तीन चौथाई भाग, यानि कि, जल की मात्रा काफी जादा है, मतलब तीन चौथाई, 100 में से 75% प्रत्वी पर जल है, प्रत्वी का जल से घिरा हुआ भाग ही जल मंडल कहलाता है, हम जल मंडल की बात कर रहा है, तो जल मंडल होता क्या है, प्रत्वी का जल से घिरा हुआ भाग या जल से घिरा हुआ हिस्सा ही उसका जल मंडल कहलाता है, प्रत्वी के लगभग 71% भाग पर जल और 29% भाग पर थल है आपने ये सुना होगा कि प्रत्वी पर प्रत्वी पर जल की मात्रा अधिक है यानि प्रत्वी पर जल की मात्रा जादा है तो वो कितने प्रतिशत है तो प्रत्वी के लगभग 71 प्रतिशत भूभाग पर पानी है यानि कि जल है और 29 प्रतिशत भाग पर थल मिस जमीन ह तो इस तरह हम यह कह सकते हैं कि 100 में से 71 yaitom 70% प्रत्वी पर जल है और 29 प्रतिशत थल है तो पानी की मात्रा भूमी की मात्रा से ज्यादा है इस प्रकार थल की तुलना में जल भाग अधिक है यynि कि overall हम ये कह सकते हैं कि प्रत्वी पर जल की मात्रा जाद फैंडा हैą और वो किस रूप मैं है? सागर और महा सागर के रूप में प्रत्वी पर पानी अधिक है प्रत्वी के दो तिहाई भाग यानि तीन चोथाई भाग पर जल ही जल है आप यहां चित्र में देख सकते हैं, आपको यहां पर दो गोलार्द दिख रहे होंगे, एक है स्थलिय गोलार्द और दूसरा है जलिय गोलार्द, प्रत्वी पर जो जल है, उस जल को भुगल में जब नक्से में दर्शाया जाता है, तो नीले रंग से दर्शाया जाता है, पानी कहीं पर भी हो, प्रत्वी के जिस भी हिस्से पर पानी होता है, नक्से उसे नीले रंग से दर्शाये जाता है। उसे हम जली गोलार्द कहते हैं और जहां पर भूमी यानि की जो पीला कलर है जो भूमी को indicate कर रहा है यहां पर यह भूमी जादा है इस्तली यानि की भूमी और जल मींस पानी तो इस तरह आपने सुना होगा एक प्रत्वी पर को दो गोलार्दों में भी मतलब डिवाइट किया गया है एक जिसको हम को यहां पर कह रहे हैं इस्तली गोलार्द और दूसरा कह रहे हैं जली गोलार्द वैसे दो गोलार्द होते हैं उत्री गोलार्द और दक्षनी गोलार्द उत्री गोलार दैनी उपर का भाग दक्षनी गोलार दैनी के नीचे का भाग यह से प्रत्वी को दो हिस्सों में बाटा गया है तो यहां पर इसको हम जल की मात्रा और थल की मात्रा दोनों को दिखाने के लिए यहां पर आपको बता रहे हैं अब हम यह जानेंगे कि यह जो ध तालाब आदी समलित हैं, यानि जल मंडल में समुद्र तो हैं, समुद्र के अलावा यानि महासागर, सागर, खाडियां, जीले, नदियां, तालाब ये सभी जिन जिन में पानी की मात्रा है, यानि जो पानी वालिस रोत हैं, ये सभी जल मंडल में आते हैं, सागर छोटे होते गुदे हैं, महसागर बड़े होते हैं, तो इस तरहे खाडियां खाडियां भी छोटी होती हैं, जिनका तीन हिस्सा भूमी से घरा रहता है और एक भाग जहां पर पानी होता है, ऐसे हिस्से को हम प्रत्वी के खाडि कहते हैं, जीले आपने नाम सुना होगा, नदीय आप सभ जानते हैं, तालाब भी होते हैं, तो ये सभी पानी के शुरूत हैं, और इन सभी में पानी होता है, इन सब के मिले जुले रूप को ही हम जल मंडल कहते हैं, प्रत्वी के धरातल पर जल और थल के वितरन में बिनता पाई जाती है, यानि प्रत्वी पर जल और थल के वितरन मे काफी अंतर है उत्री गोलार्द में थलभाग अधिक होने से इसे इस्थली गोलार्द कहते हैं जैसा कि मैंने आपको बताया है इस्टुडेंट्स दो गोलार्द होते हैं एक होता है उत्री गोलार्द दूसरा होता है दक्षनी गोलार्द प्रत्वी को दो गोलार्दों में ब पाइख होने से इसे जलिय गोलार्द कहते हैं, जो नीचे वाला हिससा है जिसे हम दक्षनी गोलार्द कहते हैं, उसमें पानी जदा है, इसलिए उसे जलिय गोलार्द कहते हैं. और उपर का हिस्सा जहां पर पानी कम होता है उसे हम उत्री गुलार्द कहते हैं जल के छोटे छोटे भाग सागर खाड़ी कहलाते हैं जैसा कि अभी मैंने आपको उपर भी बताया कि ऐसा भूभाग जो जिसके तीन दिशाओं में भूमी होती है और एक दिशा में जो पानी क को टच करता है, पानी होता है, ऐसी भूभाग को हम खाड़ी कहते हैं, तो जल के छोटे-छोटे भाग खाड़ी कहलाते हैं, खाड़ी सागर कहलाते हैं, और बड़े भाग को हम महासागर कहते हैं, जो जल के बड़े स्रोत हैं, वो महासागर के नाम से जानते हैं, जिने हम कहत होते हैं उन्हें हम सागर के नाम से जानते हैं और जो तीन तरफ से भूमी से गिरे होते हो जिसकी एक तरफ पानी होता है उसे हम खाड़ी कहते हैं तो इस तरहे ये तीनों ही स्रोत पानी के हैं कहीं कम और कहीं जादा विस्व के बड़े महासागर अब हम चुकी सागर और महासागर की बात कर रही है तो मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूंगी कि पूरी प्रत्वी पर चार बड़े महासागर हैं कितने चार चार महासागर हैं और उसके बाद जितने भी समुद्र हैं वे सब सागर के नाम से जानते हैं उन्हें हम सागर कहते हैं और उनके अलग-अलग नाम है लेकिन महासागर सिर्फ चार है उनके नाम इस प्रकार है नमबर एक प्रिशान्त महासागर नमबर दो अट्लांटिक महासागर और नमबर तीन पर है हिंद महासागर तथा नमबर चार है आर्कटिक महासागर तो इस त महासागरों में सबसे जो बड़ा महासागर है प्रिशांत महासागर जो कि सबसे बड़ा और गहरा सागर है प्रिशांत महासागर है तो इस तरह हम यह कह सकते हैं कि प्रतवी पर जलकी मात्रा जादा है और वो किस रूप में है सागर और महासागर के रूप में प्रतवी पर 97 37% यानि 97 प्रतिशत जो पानी है बहे सागर और महासागर का ही है सागर और महासागर ही के रूप में पानी है और बाकी जो 3% बसता है उसमें 2% में आपका नदी जरने ये सभी आते हैं और 1% जो बसता है वो आता है भूमिगत जल जो की पीने लाइक होता है तो इस तरह प्रत्वी पर पानी की मात्रा लेकिन उसमें पीने वाले पानी की मात्रा कम है तो students आपको समझ में आ गया होगा कि प्रत्वी पर यह जो पानी है वो किस रूप में है और उसके कौन-कौन से साधन है तो पानी प्रत्वी पर सागर और महासागर के रूप में फेला हुआ है जैसा मैंने अभी आपको बताया कि पूरी प्रत्वी पर चार महासागर है कितने महासागर है? चार महासागर है तो पहला जो सबसे बड़ा महासागर है वो है प्रिशान्त महासागर तो अब प्रशान्त महासागर ये है विश्व का सबसे बड़ा महासागर ये मैं आपको बता चुकी हूँ कि ये विश्व का सबसे बड़ा महासागर है इसकी ओसत गहराई लगभग 4200 मीटर है यानि प्रशान्त महासागर की जो गहराई है वो कितनी है 4200 मीटर इसकी गहराई है और उत्तर की और यह है सक्रे बेरिंग जल डमरू मद्धे द्वारा उत्री धुरुप सागर यानि कहां से कहां तक यह फैला हुआ है तो यह है उत्तर की और सक्रे बेरिंग जल डमरू मद्धे द्वारा उत्री धुरुप महासागर से जुड़ा है दक्षिन में यह है इसमें कई गहरे गर्थ हैं गर्थ मींस होता है खड़े संसार का सबसे बड़ा गर्थ मेरियाना है जिसकी जो गहराई है वो है 11,022 मीटर तो दुनिया का सबसे बड़ा गर्थ प्रिशांत महासागर के अंदर है और प्रिशांत महासागर में जो सबसे बड़ा गर्थ है उसक इसका नाम है अट्लांटिक महासागर, कौन सा महासागर स्ट्टेंट्स, अट्लांटिक महासागर, यह विश्व का दूसरा बड़ा महासागर है, इसकी ओसत गहराई लगभग 3,000 मीटर है, यानि प्रिशांत महासागर की गहराई 4,200 मीटर है, तो अट्लांटिक महासागर की कहराई तीन हजार मीटर है यानि कि इससे छोटा है तो कम है यह उत्तर में वेफिन खाड़ी हरसन खाड़ी पूर्व में उत्री सागर से दक्षिन में अंतार्क्रिटिका महादीप तक फैला हुआ है यानि कि यह उत्तर में वेफिन की खाड़ी हरसन की खाड़ी और पूर्व में उत्तरी सागर से दक्षन में अंटार्टिका महादीब तक फैला हुआ है अब हम बात करेंगे तीसरे हिंद महासागर की हिंद महासागर जैसा कि इसका नाम है हिंद महासागर तो यह हमारे देश भारत की दक्षन दिसा में भी इस्तित है यानि प्रतवी पर जो चार महासा उन चार महासागरों में से एक महासागर हमारे देश भारत में भी इस्तित हैं और यह हमारे देश की दक्षन दिसा में इस्तित हैं इसकी ओसत गहराई लगभाग तीनजार छेसो मीटर है यानि छेतीसो मीटर इसकी गहराई है उत्तर में इसका विस्तार कम है लेकिन दक्षन में अधिक है दक्षन एसिया पूर्व अफ्रीका पशिम ऑस्टेलिया दोरा यह है गिरा हुआ है यह महासागर दक्षन में अंटार्क्रिका महादीप तक फैला है तो इस तरह है student यह जो तीसरा विश्व का सबसे बड़ा महासागर है वह हिंद महासागर है और यह हमारे देश भारत में भी है और इसकी गहराई 3600 मिटर है जैसा कि मैं आपको बता चुकी हूँ अब हम बात करेंगे आर्किटिक महासागर की विश्व का चौथा महासागर है वो है आर्किटिक महासागर यह उत्तरी द्रूब के चार और फैला है कहां फैला है उत्तरी जो द्रूब है उसके चार और फैला है इसकी ओसत गहराई 1800 मिटर है यह वर्ष के अधिकान समय बर्प से ढखा रहता है आर्कटिक जो महासागर है इसकी औसत गहराई कितनी है इसकी औसत गहराई है 1800 मीटर यानी की बागी की तीन महासागरों से ये काफी कम गहरा है और इसकी मतलब गहराई तो कम है साथ ही ये महासागर बर्सवर बर्प से ढका रहता है तो students इस तरह चारों महासागरों के बारे में हमने यहाँ पर जानने की कोशिस की यह जो चारों महासागर है तो overall हम यह कह सकते हैं कि प्रत्वी के 71 प्रतीशत भाग पर जल और 29 प्रतीशत भाग पर क्या है थल है उत्री गोलार्द में जल भाग कम और दक्षनी गोलार्द में जल भाग अधिक है इसके बाद संसार का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है प्रशान्त महासागर है और इसकी जो गहराई है वह 4200 मीटर है तो इस तरह students आपको इन सभी महासागरों के बारे में याद रखना है कि कौन सा महासागर बड़ा है कौन सा छोटा है और किस महासागर के कितनी गहराई है अब हम बात करेंगे महासागरों की तली की यानि जिस तरह धर्ती पर तली होती है वैसे ही महासागरों के अंदर भी तली होती है यानि इतने गहरे होते हैं गहरे होने के बाद भी उनके भी नीचे तली होती है जमीन होती है तो वो किस तरह होती है उनके बारे में हम यहाँ पर जानने की कुछिस करेंगे इस्थल मंडल के समान ही जल मंडल उची नीचे भाग इस्तित हैं यानि जिस तरह इस्थल मंडल एक समान नहीं है कहीं उचा है कहीं नीचा है कहीं उबढ़ है कहीं खाबढ़ है वैसे ही जल मंडल में भी उचे नीचे भाग इस्तित हैं महासागरी ये तली महादीप ये किनारे से लेकर अत्यदिक गहराई तक भिन्न भिन्न होती है यानि महासागरों की जो तली होती है वह है महादीप ये किनारे से लेकर अत्तिधिक गहराई तक अलग अलग तरह की होती है जिस प्रकार महादीपों के दरातल पर परवत, पठार, मैदान आदी पाए जाते हैं ठीक उसी प्रकार महासागरों की तली भी उची नीची होती है यानि जिस तरह महादीपों पर परवत, पठार, मैदान आदी पाए जाते हैं तरह महासागरों की तली भी उची नीची होती है उसमें भी ये परवत पठार मैदान पाए जाते हैं समुद्र कहीं कम गहरा होता है तो कहीं अधिक गहरा होता है समुद्र की तली को बनावट के आधार पर हम चार भागों में बाट सकते हैं यानि हम समुद्र की यानि आगर की उसे हम बनावट के आधार पर चार भागों में बाच सकते हैं कि किस तरह की होती है नमबर एक है महादीपिये निमगन तड जो जल में डूबी होती है उसे हम महादीप ये निमगन तट कहते हैं तो किसे कहते हैं महादीपों के चारोर तट के पास की भूमी महादीप के चारोर तट के पास की जो भूमी होती है जो की पानी में डुवी होती है उसे हम महादीप ये निमगन तट कहते हैं ये तट मशलियों के भंडार माने जाते हैं, यानि निमगन तट पर मशलियां अधिक मात्रा में पाई जाती हैं, दूसरे प्रकार की जो तली है, वो है महादीपिये निमगन धाल, महादीपिये निमगन तट की समापती के बाद, महादीपिये निमगन धाल प्रारम हो जाता, यानि कि पहले हमने महादीपीय निमगन तट के बारे में जाना ये भी महासागर की तली होती है, इसके बाद महादीपीय निमगन तट की समापती के बाद में महादीपीय निमगन धाल शिरू होते हैं और इसकी गहराई निमगन तट से अधिक होती है, यानि महादीपीय निम तो जिस तरह हम बात कर रहे हैं, कि धर्ती पर कहीं परवत, कहीं पठार, कहीं मैदान होते हैं, तो कहीं उचाई, जो अधिक उचाई वाला जो भाग होता है, उसे हम परवत कहते हैं, पर उससे कम उचा होता है, उसे हम पठार कहते हैं, उसके बाद जो चारोतरब समतल होता है उसे मैदान कहते हैं धर्ती पर, तो उसी प्रकार समुद्र के अंदर भी कहीं अधिक उचा भाग होता है, वो परवत होता है, उसकी तली काफी उची होती है, वो पानी से भी उपर निकल जाती है कहीं गहीं पर, उसके बाद जो दूसरा उसका पॉर्शन आता है, उसे हम महासागरिये गहरे मैदान की नाम से जानते हैं। महासागरिये गहरे मैदान की नाम से जानते हैं। महासागरिये गहरे महासागरिये गहरे मैदान की नाम से जानते हैं। यहाँ पर खड के रहे हैं मतला खड़े। तो इस तरह है इस्टुडेंट हमने प्रत्वी पर इस थे चारों महासागरों के बारे में जाना। और उनकी महासागरों की तली किस परकार होती है, उनकी बनावट किस परकार होती है, वो चार परकार की होती है, उसे हमने समझने की यहाँ पर कोशिश की है। तो यह जो तीन बड़ी बड़ी बाते थी, जो खास बाते थी, वो मैंने आपको यहाँ पर दुबारा रिपीट करके बताने की कोशिश की है। थैंक्स पर वाचिए।